नमस्कार, जय माता दी। मैं हूँ आपकी अपनी Life Designer Jeetu Acharya. karva chauth की आप सभी को, पूरी गृहिणियों को, देशवासियों को, सबको मेरी ओर से और मेरी टीम की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। हैप्पी karva chauth. जब karva chauth की बात आती है तो कुछ सावधानियां ज़रूर रखी जाती हैं, लेकिन रात्रि की पूजा जब चांद को आप देखें वो पूजा कैसे करनी चाहिए, साधारण तरीका कौन सा है ताकि आप अपने व्रत को कंप्लीट कर पाएँ, यानी अपने व्रत को पूर्ण कर पाएँ। ये पूर्ण करने का पड़ाव होता है जब आप चांद दर्शन के साथ, चांद की पूजा के साथ अपने आहार को खा सकते हैं। चलिए, सबसे पहले हम आपको कुछ सावधानियों की बात करते हैं, लेकिन चंद्र दर्शन जब आपने करने हैं तो पूजा में किस चीज़ का खास करके ध्यान रखना चाहिए। क्या जब उगे चंद्रमा उसी समय आपको पूजा कर देनी चाहिए या थोड़ा सा समय व्यतीत तो होने देना चाहिए? इसमें एक बहुत बड़ी मान्यता है। कहते हैं कि जब चंद्रमा दर्शन दे उसी समय पूजा नहीं कर देनी चाहिए, उसके कुछ पहर बीत जाने के बाद पूजा करनी चाहिए, क्योंकि जब चंद्रमा उदय होता है तो वो खास करके जिन्होंने गणपति का व्रत रखा होता है उन्हें पूजा कर देनी चाहिए। शुभ मुख यानी जैसे ही दिखे इमीडिएट आप उस समय पूजा कर सकते हैं। लेकिन जो शादीशुदा महिलाएं हैं वो खास करके ध्यान रखें, जब चंद्रमा आपको दिख जाए, जब चंद्रमा थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आए, बड़ा हो जाए, यानी ये बाल्य अवस्था का चंद्रमा होता है जब एकदम से दिखता है, लेकिन जब थोड़ा सा मैच्योर हो जाता है तब आपको चंद्रमा के दर्शन करने चाहिए और उस समय पूजा करनी चाहिए। तो पहली चीज आपने महिलाओं ने खास करके ध्यान रखनी चाहिए। अब व्रत के दिन में कुछ चीजों का आपको ध्यान रखना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा आखिर में हम आपको ये भी बताएंगे कि पूजा करें कैसे, कौन सा साधारण तरीका है जो एक विधि आपको जरूर इस समय करनी चाहिए, चाहे कितना भी डिस्प्यूट आपके हस्बैंड वाइफ की जिंदगी में चल रहा हो वो दूर हो जाएगा, वो एक दूसरे के बिना आप रह नहीं पाएंगे। चलिए वो बताएंगे हम आपको, उसका थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। पहले हम अपने एक एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने देर तक नहीं सोना है, ये ध्यान रखिएगा। जिन्होंने भी व्रत किया है, बहुत सारी महिलाएं होती हैं सरगी खाने के बाद सो जाती हैं और उसके बाद बहुत देर तक नहीं उठती हैं, ताकि थोड़ा सा समय बीत जाए कैसे करके। व्रत में सोया नहीं जाता, कठिन व्रत है, इसीलिए कहते हैं कि आपकी हर चीज़ की परीक्षा होती है, तभी तो चंद्रमा बहुत देर से निकलता है, तो जल्दी भी तो निकल सकते हैं। सूर्य अस्त होते ही कहते हैं कि चंद्रमा दर्शन होने लगते हैं, यानी चंद्र उदय का समय हो जाता है। लेकिन ये चौथ का चांद देर से निकलता है, आपके धैर्य की परीक्षा का चांद होता है ये। सरगी के अलावा कुछ खाना नहीं होता है, ये आपको मालूम ही है कि बहुत सारी तामसिक चीज़ें खास करके इस दिन नहीं खाई जाती हैं। वैसे हमने सरगी का समय, सरगी का तरीका, सरगी कितने बजे खानी चाहिए, वो सारी चीज़ें हम वीडियो में बता चुके हैं। उस वीडियो को, सरगी वाली वीडियो को ज़रूर देखिए। ये पहला पड़ाव होता है आपके karva chauth का, जो आपको बहुत अच्छे से कर लेना चाहिए। सोते हुए सदस्यों को नहीं उठाना चाहिए।
उसमें आपकी कथा में भी है, जब वीरों की कथा आप सुनते हैं उसमें लिखे सुतड़ा जगाई ना रूठड़ा मनाई ना, यानी ना तो आपने सोए हुए को जगाना है और ना ही कोई रूठ जाए तो जरूर उठ जाने दो। ये आपकी एक दिन की बड़ी अच्छी एक आपके लिए बड़ा अच्छा एक मौका मिलता है कि रूठा रहना रूठा रहने दो जी, हमने नहीं मनाना आज। इन दोनों चीज़ों का परहेज किया जाता है, ना सोए हुए को जगाया जाता है ना आपने रूठे हुए को मनाना है। तो ये ध्यान रखिएगा, जो रूठा हुआ है अपने आप रात का खाना जब बहुत अच्छा सा बन जाएगा ना तो सब मान जाएंगे। दूसरे का श्रृंगार नहीं करना है, ये ध्यान रखना है। बहुत बड़ी सावधानी आज हम आपको बता रहे हैं कि आप ये गलती बहुत बड़ी कर जाते हैं कि जब महिलाएं इकट्ठी होकर के तैयार हो रही हैं, देवर भाभियाँ ये सब देवरानियाँ होती हैं ना, जब पूरे फैमिली जिनकी इकट्ठी होती है वो एक दूसरे का श्रृंगार, अरे मुझे थोड़ा सा लाइनर अपना दे देना ना, बिंदिया अपनी दे देना, नहीं, दूसरे का श्रृंगार आपने इस्तेमाल नहीं करना है, ना अपना श्रृंगार किसी को देना है। ये बहुत बड़ी सावधानी है जो आज रिश्तों के बीच में इतना ज़्यादा तनाव हो रहा है ना, इसका उसके साथ उसका उसके साथ। आपके लिए मैं एक वीडियो भी बना दूंगी, उसमें भी आप देखिएगा। और सफ़ेद चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना है, नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना है, झगड़ा नहीं करना है, ईर्ष्या नहीं करनी है, किसी को तंग नहीं करना है, अपशब्द नहीं बोलने हैं, तकलीफ़ नहीं देनी है, दिन में नहीं सोना है। और कोई भी ऐसी वीडियो आपको लगता है कि हमारा टाइम पास हो जाएगा क्योंकि हमने अपने मन मुताबिक चीज़ देख ली है, जो वीडियो ईर्ष्या पैदा करवाती हो, जो वीडियो आपको उत्तेजित करती हो, उन वीडियोस को नहीं देखा जाता है, वैसी पुस्तकें नहीं पढ़ी जाती हैं। इस समय अगर के पुस्तकें पढ़ी जाती हैं वो धर्म कर्म की पढ़ी जाती हैं, अच्छी अच्छी शिक्षा जिनसे आपको मिलती है वो पुस्तकें पढ़ी जाती हैं, या फिर सासू माँ से अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनी जाती हैं, बुजुर्गों के साथ समय बिताया जाता है, उनके पलों को अच्छे खुशबू वाले माहौल एनवायरनमेंट को बनाया जाता है, ताकि फ्रेगरेंसेस रखिएगा अपने अपने घर के अंदर। और बुजुर्गों के साथ जो समय बिताते हैं तो उनके जो शुभ पल उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बिताए हैं उन पलों को शेयर करना चाहिए। यानी किसी भी तरीके की कोई नेगेटिविटी आप लोगों के बीच में नहीं आनी चाहिए। रात का जो भोजन करते हैं व्रत खोलने के बाद, उसमें लहसुन का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। कहते हैं तामसिक चीज़ें नहीं करनी चाहिए इस्तेमाल, ये ध्यान रखिएगा। हम लोग यहाँ चूक और गलती कर जाते हैं, कुछ भी इस्तेमाल करते हैं, कोई भी चीज़ें इस्तेमाल कर देते हैं कि व्रत खत्म हुआ, चलिए जी सारे विधि विधान हो गए साइड पे, सारे जो जितने प्रिकॉशंस है वो हो गए साइड पे, चलो जी अब तो व्रत खुल गया, अब सब कुछ हो गया। ऐसा नहीं होता है।
पहला पड़ाव जितना इम्पोर्टेंट होता है व्रत का, उसका आखिरी पड़ाव उससे ज़्यादा खूबसूरत होना चाहिए, क्योंकि वहाँ सफलता का एक पड़ाव होता है। यानी जिस मेहनत से आपने व्रत किया उसकी सफलता का समय होता है आखिरी पड़ाव। तो आखिरी पड़ाव में कोई भी तामसिक चीज़ का इस्तेमाल आपके खाने के अंदर नहीं होना चाहिए। काले नीले कपड़ों का प्रयोग नहीं किया जाता, ग्रे कलर के कपड़ों का प्रयोग नहीं किया जाता, क्योंकि ये मैलेफिक प्लेनेट के कपड़े होते हैं, रंग होते हैं। ऐसे रंगों का प्रयोग करने से आपके जीवन के अंदर कुछ कहीं ना कहीं एक नेगेटिविटी आने लगती है, यानी पॉजिटिविटी से आप दो। तभी कहते हैं कि शुभ कलर्स, अच्छे रंगों का, कलरफुल रंगों का जो प्रयोग होता है वो आपको अपने जीवन में करना चाहिए। किसी को कड़वा नहीं बोलना है, किसी को अपशब्द नहीं बोलना है। इनफैक्ट बोलना नहीं, मुंह से नहीं निकाला तो दिमाग में चल रहा हो तो दिमाग में भी नहीं रखना है। इन चीज़ों का ध्यान रखिए और अपने karva chauth के व्रत को बहुत ही खूबसूरत बनाइए। अब कैसे करें आप शाम की पूजा? जब चांद निकल जाए तो पूजा कैसे करें? सबसे पहले आपने जो करवा, जिसमें जल आपने जिसकी पूजा की है, वो करवा का जल आपकी थाली में होना चाहिए। कुछ अक्षत होने चाहिए। अक्षय प्रेम की ये धारणा देते हैं, मिसाल देते हैं। अक्षत मीन्स चावल, चावल के वो टुकड़े जो वो चावल जिसमें खंडित ना हो, मतलब टुकड़े ना हो, साबुत चावल होने चाहिए, वो हो। फूल ज़रूर होने चाहिए और फूल में भी पांच तरह के रंगों के फूलों का इस्तेमाल भी आप इसमें कर सकते हैं। इसके अलावा मिठाई होनी चाहिए, वो मिठाई जो आपने सेवन करनी है। मीठी मठरी जो होती है इसका खास करके, क्योंकि उसमें अन्न भी होता है, उसमें मिष्ठान भी होता है, तो आप उसका प्रयोग भी ज़रूर कीजिएगा। छन्नी से ही आप चांद को देखिएगा और सबसे पहले छन्नी के चांद को देखते हुए आपने सबसे पहले जल से आपने उसे शांत करना है। फिर उसके बाद आपके पास जितनी सामग्री है वो सारी सामग्री धीरे धीरे आप चंद्रमा को अर्घ दीजिएगा, धूप और दीपक दिखाइएगा, फूलों से वर्षा कीजिएगा, अक्षत से वर्षा कीजिएगा और वहीं खड़े रह करके परिक्रमा करते हुए अपने व्रत को पूर्ण कीजिएगा। पतिदेव अगर आपके पास में है, उनके चरण छू करके आशीर्वाद ले सकते हैं, उनके, उन्हें, उनके हाथ से वो जल पी सकते हैं और बहुत अच्छे से कुछ समय पति और पत्नी को चंद्रमा को ज़रूर निहारना चाहिए। मन शांत करके ही पूजा कीजिएगा, क्योंकि विधि विधान मन शांत से ही होता है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा, कुछ समय वहाँ चंद्रमा को ज़रूर निहारिएगा। धैर्य से पूजा कीजिए ताकि आपकी पूजा सफल हो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर पहुंचाइएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए और मेरी आने वाली हर वीडियो को ज़रूर देखें। खुश रहें, स्वस्थ रहें, पॉजिटिव रहें। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, हैप्पी karva chauth.